Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। झारखंड टेट 2024 के क्लास में आप सभी का स्वागत है, जहां पे हम लोग पेपर 2 यानी लेवल 2, जहां पे आप सिक्स टू एट के लिए जो आपका एसएसटी का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ज्योग्राफी, जी हाँ भूगोल, किसको देखेंगे, भूगोल ज्योग्राफी के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं और प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या प्रश्न बन सकते हैं उसी के अकॉर्डिंग बिल्कुल टू द पॉइंट एक प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे और ऐसे ही अपने तैयारी को लगातार करते रहेंगे और जब तक आपका एग्जाम हो नहीं जाता है तब तक इस प्रकार का प्रैक्टिस सेट आपको मिलते रहेगा। और सिर्फ पेपर 2 की ही नहीं, पेपर 1 की भी क्लासेस यहाँ पर आ, स्टार्ट है, आप चाहें तो प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं और आगे भी क्लासेस आपको मिलती रहेगी। तो चलिए ज्योग्राफी के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है और स्टार्ट करते हैं प्रश्नों को सॉल्व करने का सिलसिला। पहला, आकाश का रंग नीला दिखाई देता है सूर्य किरणों के, यानी आकाश का रंग जो नीला दिखाई देता है क्यों दिखाई देता है ये आपको बताना है। सूर्य किरणों के किस प्रॉपर्टीज के कारण, किस गुण के कारण, अपवर्तन के कारण, प्रकीर्णन के कारण, परावर्तन के कारण या अवशोषण के कारण। जी हाँ, आकाश का रंग जो नीला दिखाई देता है वह प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है, सूर्य के किरणों का प्रकीर्णन। तो सूर्य के किरणों का प्रकीर्णन क्या होता है, जब सूर्य की किरणें वायुमंडल में प्रवेश करती है तो जो महीन धूल के कण होते हैं ना, उनसे टकरा कर वो किरणें चारों दिशा में बिखर जाती है और सबसे ज़्यादा जो, अ, कह सकते हैं प्रकीर्णन होता है वो आपका नीला कलर का होता है, इसीलिए आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। ऑप्शन आपका बी राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न, वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसों में से सबसे भारी गैस कौन सा है? वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसों में सबसे भारी गैस कौन सा? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या हीलियम। तो सबसे भारी गैस जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, इसीलिए आप देखते हैं ग्लोबल वार्मिंग में सबसे ज़्यादा कह सकते हैं जो गैस उत्तरदायी होता है वो आपका सी ओ टू होता है और इस यह टेम्परेचर को काफ़ी बढ़ा देता है हमारा वायुमंडल का, क्योंकि यह निचली परत में पाई जाती है। क्यों निचली परत में पाई? क्योंकि सबसे भारी होता है, सबसे भारी होने के कारण सबसे निचली परत में पाया जाता है। तो सबसे भारी गैस कौन सा हो गया? सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट, किस मंडल में जलवाष्प एवं धूल कण की उपस्थिति सर्वाधिक होती है? वायुमंडल को विभिन्न परतों में बांटा गया है, तो किस उसको विभिन्न परत यानी मंडल कहा जाता है, तो किस मंडल में जलवाष्प और धूल कण की उपस्थिति सर्वाधिक होती है? जलवाष्प और धूल कण की उपस्थिति सर्वाधिक किस मंडल में होती है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल या आयन मंडल। तो सबसे ज़्यादा जलवाष्प और धूल कण आपका सबसे जो निचला परत होता है, जो हमारा भूपर्पटी का सबसे निचला मंडल पाया जाता है, सबसे पहला जो मंडल या परत पाया जाता है वो हमारा क्षोभ मंडल होता है। तो क्षोभ मंडल में जलवाष्प और धूलकण काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट, ओजोन परत पाया जाता है, यानी ओजोन की जो परतें पाई जाती है वह वायुमंडल के किस मंडल में पाई जाती है? ओजोन परत वायुमंडल के जो विभिन्न लेयर हैं, मंडल हैं, उसमें से कहाँ पर आपको ओजोन परत मिलता है? आयन मंडल, मध्य मंडल, समताप मंडल या क्षोभ मंडल। तो आपको कहाँ मिलता है? समताप मंडल में। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, वायुदाब मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? वायुदाब मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं जिससे वायुदाब मापे? तो बैरोमीटर, मिलीमीटर, हाइग्रोमीटर या फिर अल्टीमीटर। तो वायुदाब मापने वाले यंत्र को कहते हैं बैरोमीटर। ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अश्व अक्षांश की स्थिति पाई जाती है, यानी अश्व अक्षांश की स्थिति किन अक्षांशों के बीच पाई जाती है? बीस डिग्री अक्षांश, तीस डिग्री अक्षांश, चालीस डिग्री अक्षांश या दस डिग्री अक्षांश। तो तीस डिग्री अक्षांश जो है, चाहे वो नॉर्थ में हो चाहे साउथ में हो, वो अश्व अक्षांश कहा जाता है। और इसके पीछे रीजन क्या था, जो नाविक लोग यहाँ जब सफ़र करते थे इस तीस डिग्री अक्षांश के आसपास, तो वहाँ पर क्या था, भारी वर्षा के कारण कभी उनका नौका पलटने वाला होता था, तो वो बचने के लिए उनके साथ जो घोड़े होते थे ना, उसे वहाँ पर वो फेंक देते थे, उनको डुबा देते थे ताकि उनका भार कम हो जाए और वो डूबने से बच जाए। इसीलिए इसका नाम अश्व अक्षांश दे दिया गया है, जो कि आपका विषुवत रेखा के तीस डिग्री नॉर्थ और तीस डिग्री साउथ, यानी तीस डिग्री उत्तर, तीस डिग्री दक्षिण, दोनों ही दिशाओं में यह पाया जाता है और जो कि अश्व अक्षांश के नाम से फेमस है, तीस डिग्री अक्षांश। नेक्स्ट, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून हवाएं किस दिशा की ओर चलती है? तो सबसे पहले आप जानते हैं कि भारत में जो मानसून का प्रवेश कहाँ होता है? केरल से। तो हमारे साउथ इंडिया का अगर इसको मैप मान लें तो केरल हमारा यहाँ पर है, केरल है ना, केरल। और ये आपका क्या है? अरब सागर है, यहाँ पर अरब सागर है, अरब सागर, इधर बंगाल की खाड़ी है, ये आपका अरब सागर ए से हम इसको डिनोट करते हैं, और ये बे ऑफ बंगाल है, बी से डिनोट करते हैं। जो मानसून की हवाएं आती है ना, इधर से आती है, इधर से, इधर से आती है, यानी ये कौन दिशा हो गया? दक्षिण। और अगर पूरब और पश्चिम की बात करें, ये पश्चिम, यानी दक्षिण पश्चिम वाला ऑप्शन होगा, दक्षिण पश्चिम आपका इसमें भी है, इसमें भी है। और फिर इसका दिशा क्या, डायरेक्शन दक्षिण पश्चिम से ये फिर चले जाते कहाँ, ऐसे ऐसे इसका डायरेक्शन रहता है, फिर ऐसे ऐसे घूमती है ना। तो मानसून का जो प्रवाह है कहाँ, दक्षिण से कहाँ चला गया, दक्षिण से ये ऊपर की ओर जा रहे हैं, उत्तर जा रहा है, उत्तर। और ये दिशा कौन सा, पूरब, तो उत्तर पूरब, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब ऑप्शन आपका ए में है, तो ए नंबर। तो ग्रीष्मकालीन मानसून हवाएं किस दिशा की ओर चलती है, दक्षिण पश्चिम से आपका उत्तर पूर्व की ओर, ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, वायु की गति सामान्यतः किस यंत्र से वायु की गति सामान्यतः किस यंत्र से मापते हैं? जिस यंत्र से मापते हैं वायु की गति को उसे क्या कहते हैं? स्पीडोमीटर, विंडवैन, बैरोमीटर या एनीमोमीटर। तो वायु की जो गति मापते हैं उसको आ, क्या कहते हैं हम लोग? स्पीडोमीटर, विंडवैन, बैरोमीटर या फिर आपका एनीमोमीटर। तो वो आपका होता है anemometer, D number, option D, anemometer से हम लोग वायु की गति को मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, किसके द्वारा वायुमंडल का प्रदूषण नहीं हो सकता? इनमें से जो गैस है किनके द्वारा वायुमंडल का प्रदूषण नहीं हो सकता? तो सबसे जो वायुमंडल का प्रदूषण जिससे नहीं हो सकता है वो आपका क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन बहुत ही हल्की गैस है जो कि पृथ्वी का जो वायुमंडल का निचला परत यहाँ कहीं पाया ही नहीं जाता है। तो इसीलिए ये सामान्य सा कारण है कि आपका प्रदूषण का कारण ये नहीं हो सकता है। जो वायुमंडल है प्रदूषण का कारण वही गैस होगा जो कि भारी है और निचले परतों में पाई जाती है, जबकि हाइड्रोजन हल्की है और ये ऊपर ही रहे, वायुमंडल के ऊपरी भागों में पाई जाती है। इसीलिए वायुमंडल में प्रदूषण का कारण निम्नलिखित में से कौन नहीं हो सकता है? तो वो आपका हाइड्रोजन गैस प्रदूषण का कारण बिल्कुल नहीं हो सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी शीत महासागरीय धारा है? यानी महासागर में दो प्रकार की धाराएं चलती हैं महासागर में, एक ठंडी गर्म जल ठंडी धारा और एक है गर्म जल धारा। महासागर में जो जल की धाराएं चलती है वो दो प्रकार की होती है, गर्म जल धारा और एक ठंडी जल धारा। यहाँ पूछा जाए शीत, शीत यानी क्या होगा? ठंडी, शीत यानी ठंडी जल धारा के बारे में पूछा जा रहा है। तो आपको ये देखना होगा निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी जल धारा है यानी शीत जल धारा है। तो उसमें से ब्राज़ील धारा जो है वो गर्म है, केसिका आपका जलधारा ये भी आपका गर्म है, वेंगुएला ये आपका ठंडी जलधारा है, गल्फ स्ट्रीम ये भी गर्म है। यानी ठंडी जलधारा में कौन सा हो गया आपका? सी नंबर, वेंगुएला की जो जलधारा है महासागर की वो आपका ठंडी जलधारा है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। तो चलिए आज के प्रैक्टिस सेट को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। ऐसे ही जेटेट की क्लासेस लगातार यहाँ पर जारी है Exam Fighter No 1 पे। आप भी अगर चाहते हैं क्लासेस ज्वाइन करना तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें ताकि एवरी डे क्लासेस की वीडियो अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन जाए और आप उस वीडियोस को देख के अपने क्लासेस को कंप्लीट कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, कल मिलते हैं एक नई क्लास में। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting to Exam Fighter No 1। साथियों अगर आपको नोट्स चाहिए जेटेट की तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आपको जेटेट की नोट्स की पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you.